हम बात करने जा रहे हैं mindset पे। हमने एक पहले एक और वीडियो बनाई थी जो थी growthmindset पे। आज हम बात करने जा रहे हैं fixed mindset पे। अगर किसी ने वो growthmindset वाली वीडियो देखनी है तो वो जाकर देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली fixed mindset पे फोकस करेंगे, ठीक है। तो पहले हम बात करते हैं कि fixed mindset होता क्या है। एक जो इंडिविजुअल होता है, एक पर्सन होता है, वो जब सोचता है कि मेरे अंदर जो abilities है, मेरे अंदर जो पोटेंशियल है, मेरे अंदर जो पर्सनैलिटी है, जो मेरी मेरे अंदर जो भी चीज़ें हैं, जो चीज़ मैं कर सकता हूँ, मेरा पोटेंशियल जो है और मेरी intelligence जो है वो क्या है, फिक्स है, उसे मैं change नहीं कर सकता, ना ही वो कभी change हो सकती है। ये उसका मानना होता है। वो यही सोचता है कि मेरे अंदर जो भी चीज़ है वो कुदरत की दी हुई है, मैं उसे बिल्कुल भी change नहीं कर सकता। मेरे अंदर जितनी भी टैलेंट है, जितनी भी intelligence है, वो सब क्या है, फिक्स है, ठीक है। ये fixed mindset वाला बंदा खुद को ये स्टोरी सुनाता है, क्योंकि हम हम अपने आप को जो स्टोरी सुनाते हैं उस पर हम हम यकीन कर लेते हैं। हम बार बार जो चीज़ रिपीट करते हैं उसको हम उस पर हम यकीन कर लेते हैं। इस पे हम कुछ कॉमन एग्जाम्पल लेते हैं जिसके बुनियाद पर हम लेकर चलेंगे कि, कि fixed mindset के लोगों में कॉमन हम क्या क्या चीज़ें फेस करते हैं। पहली बात तो यह कि दोनों mindset बहुत ज़्यादा mindset का किरदार होता है इंसान की ज़िंदगी की growth में, इंसान की प्रोग्रेस में और इंसान की इमोशनल intelligence में mindset का बहुत ज़्यादा किरदार होता है। और जो fixed mindset वाले होते हैं वो देखा यह गया है कि मोस्टली वो ग्रो नहीं कर पाते, वो सक्सेस नहीं हासिल कर पाते, क्योंकि वो अपनी चीज़ों को कहते हैं कुदरत ने हमें जो जो चीज़ दी है वो वैसी की वैसी है। फॉर एग्जांपल एक मिसाल लेते हैं, एक म्यूजिशियन है, फ़र्ज़ करें वो समझता है कि अल्लाह ताला ने मुझे आवाज़ दी है खूबसूरत, तो ये इनफ है मेरे अंदर आवाज़ होना। तो क्या आप समझते हैं कि जिसके सिर्फ जिसकी आवाज़ प्यारी है क्या वो ग्रो कर सकते हैं? उसे मज़ीद नहीं सीखना चाहिए, उसे मज़ीद नहीं ख़ुद को इम्प्रूव करना चाहिए? जो सारी ज़िंदगी यही सोचता रहेगा कि मेरे अंदर जो चीज़ है बस यही है, मैं इसी को लेकर आगे चलूँगा, कोई और चीज़ नई नहीं सीखूँगा या इसको मज़ीद इम्प्रूव नहीं करूँगा, तो वो क्या ग्रो कर सकता है? ये सवाल मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो एक और मिसाल लेते हैं कि हम स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो क्या हमें कोई एक टीचर कह दे कि आपकी ना मैथ अच्छी नहीं है या आपका अलजबरा अच्छा नहीं है, कुछ भी आप इस सब्जेक्ट में अच्छे नहीं है, क्या वो हकीकत होती है? नहीं। जबकि fixed mindset वाला क्या करता है बंदा, वो चीज़ क्या सुन के क्या कर लेता है, यकीन कर लेता है, कहते हैं हाँ वाकई मेरे अंदर तो ये चीज़ नहीं है, मैं इस सब्जेक्ट में अच्छा नहीं हूँ। उसको आप देख आप देखेंगे कि वो कहता हुआ मिलेगा कि मैं ये नहीं कर सकता, मेरे मुझसे ये नहीं हो सकता। उसका ये कॉमन वर्ड ये होता है कि मैं इस चीज़ में अच्छा नहीं हूँ, मेरा इस चीज़ में टैलेंट नहीं है, मेरे पास ये intelligence नहीं है, मैं खुद को इस फील्ड में ग्रो नहीं कर सकता, मुझे मैथ्स जहर लगती है, मुझे ये चीज़ जहर लगती है। जबकि उसे पता नहीं होता कि वो एक्स्ट्रा टाइम एंड एनर्जी देकर उसे change कर सकते हैं। जबकि आप उसे जितना भी कहते रहे वो नहीं मानेगा, क्योंकि उसके माइंड में उसका mindset ही ऐसा है कि उसके फिक्स हैं चीज़ें। वो कहते हैं जो मेरे अंदर है वो है, कोई मुझे जितना कहे, कोई मुझे जितना समझाए, मैं जितना भी कर लूँ, मैं change नहीं हो सकता।
क्योंकि वो कहता है जो सिस्टम अल्लाह ताला ने मुझे अता किया है उस सिस्टम को हम रीवायर नहीं कर सकते, वो ऐसे का ऐसा हमेशा कैरी ऑन करता रहेगा, ये change नहीं होगा। ठीक है, तो वो अपने आप खुद को स्टोरीज मुहैया कर रहा होता है कि मुझसे ये नहीं हो सकता, और क्योंकि वो फिर खुश करता है अपने आप को। ये ये भी नहीं है कि वो हर वक्त परेशान रहेगा, वो अप, अपने आप को एक्सक्यूज़ भी दे देता है, बहाने भी दे देता है कि हाँ अगर तुम ये नहीं कर पा रहे क्योंकि तुम्हारे अंदर ये चीज़ है ही नहीं, तुम्हारे अंदर ये intelligence है ही नहीं, तुम्हारे अंदर जो चीज़ है तुम सिर्फ उसी काम में लगो, वही चीज़ तुम अच्छी कर सकते हो। <clears throat> जबकि और जो चीज़ें हैं वो औरों की हैं, वो मैं नहीं कर सकता, उसमें मैं अच्छा नहीं हूँ तो मैं नहीं कर सकता। ठीक है, तो इससे तो यूँ होगा कि हम हर चीज़ में दूसरों पे रिलाई करने लग जाएंगे, जिस चीज़ में हम अच्छे नहीं हैं तो हम खुद को इम्प्रूव कैसे करेंगे, ये अब आप सोच सोच सकते हैं। अब एक और मैं आपको कॉमन एग्जांपल दे, माइकल जॉर्डन बास्केटबॉल का बहुत बड़ा प्लेयर था, आप में से बहुत लोग उसे जानते होंगे। तो उसे भी कॉलेज स्कूल में क्या कर दिया गया था, उसको स्पोर्ट्स की टीम से, बास्केटबॉल की टीम से ड्रॉप आउट कर दिया गया था कि तुम नहीं खेल सकते, तुम इस गेम में अच्छे नहीं हो। क्या उसने गिव अप कर दिया? नहीं। उस उस क्या अगर वो fixed mindset होता तो वो कहता ठीक है मैं इस गेम में अच्छा नहीं हूँ तो मैं नहीं खेलने वाला आगे, क्योंकि मेरा mindset ही fixed mindset है। अगर fixed mindset वाला, अब ये है कि मैं अगर क्यों कुछ लोगों का fixed mindset है तो वो समझेंगे उफ ये तो हमारा है ही ऐसे, हमने खुद ऐसे किया, इसका आपका भी कोई कसूर नहीं है। तो fixed mindset के वाले क्या करते हैं, उन्हें इन्वायरमेंट ऐसा मिलते हैं। हम क्या करते हैं, लर्निंग कैसे करते हैं, हम लोगों से, अपने माहौल से, अपने इर्द गिर्द जो चीज़ हो रहा होता है वो अपने हम अपने माइंड के अंदर स्टोर करते जाते हैं और उसी की बुनियाद पर हम फैसले करते हैं, उसी की बुनियाद पर हम अपनी राय कायम करते हैं। फ़र्ज़ करें आप सारा दिन टीवी देख रहे हैं, पॉलिटिक्स सुन रहे हैं, एक ही पार्टी को सारा दिन सुन रहे हैं, तो आप बायस्ड होंगे। आपके माइंड में यही होगा कि वो पार्टी अच्छी है, बाकी सारी गंदी है। ठीक है, क्योंकि आप बायस हैं, आप सारा दिन ही एक चीज़ सुन रहे हैं। जब आप ये fixed mindset, मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा आप इन्फ्लुएंस करते हैं पेरेंट्स। अगर पेरेंट्स आपको fixed mindset की बातें कह रहे हैं, आपको कह रहे हैं कि ये चीज़, ये काम तो तुम कर ही नहीं सकते, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, ये चीज़ तुम्हारे अंदर अच्छी नहीं है, तुम इतने इंटेलिजेंट नहीं हो, तुम तुम इतने confident नहीं हो, तुम ये नहीं हो, तुम वो नहीं है। इसी तरह टीचर करते हैं, टीचर भी बच्चे को कहते हैं तुम्हारे अंदर ये चीज़ नहीं है, तुम ये नहीं कर सकते। वो जो चीज़ हम सुनते हैं हम उस पर यकीन कर लेते हैं, क्योंकि हम उस फेज़ में ऐसे में होते हैं कि हम ग्रो कर रहे होते हैं, नई से नई सीखें चीज़ें सीख रहे होते हैं, हमें अच्छे और बुरे का पता नहीं होता कि हमारे फ्यूचर में ये चीज़ हमें किस तरह इफेक्ट करने जा रही है। हम जो चीज़ सुनते हैं हम उस पर क्या कर लेते हैं, यकीन कर लेते हैं। ठीक है, इसी तरह फिर सोसाइटी, हमारे हमारे दोस्त, हमारे रिलेटिव, वो सब भी अपना किरदार अदा करते हैं। जब हम हर तरफ से एक ही चीज़ सुन रहे हैं, जब मेजॉरिटी is the authority, हम मेजॉरिटी तौर पर यही सुन रहे हैं कि आप ये चीज़ नहीं कर सकते, आप वो नहीं कर सकते, आपके अंदर ये नहीं है, आपके अंदर वो नहीं है, तो ज़ाहिर बात है हम भी अपने आप माइंड को स्टोरी बताएंगे कि हाँ मैं ये नहीं कर सकता, मेरे अंदर ये एबिलिटी नहीं है। मैं कभी भी खुद को change नहीं कर सकता, मैं जैसा हूँ हमेशा ऐसा ही रहूँगा। आपने सुना होगा ना, लोगों को कहते हैं कि मैं खुद को change नहीं कर सकता, मैं ऐसा हूँ और हमेशा ऐसा रहूँगा। जबकि इंसान को फ्लेक्सिबल होना चाहिए थोड़ा बहुत। सी, मैं ये नहीं कर रहा उसकी अब हाथ ऐसे हैं तो change हो जाएंगे, नहीं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो फिक्स हैं। लेकिन हम इधर पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं mindset की। तो mindset फिक्स होता है, फिक्स भी होता है, growth भी होता है। जो फिक्स वाले होते हैं ये कैटेगरीज हैं। जो फिक्स वाले होते हैं वो डिसीजन कैसे लेते हैं, वो किस तरह सोचते हैं, और growthmindset वाले किस तरह सोचते हैं, वो हर चीज़ को क्या लेते हैं, लर्निंग लेते हैं। वो सोचते हैं अगर इस चीज़ में मैं अच्छा नहीं हूँ तो ठीक है, मैं टाइम दूंगा, मैं अपनी एनर्जी दूंगा और इसके साथ मैं सीखूंगा, मैं खुद को ग्रो कर सकता हूँ, इम्प्रूव कर सकता हूँ। मैं परफेक्ट नहीं बनने जा रहा, लेकिन वक्त के साथ साथ मैं खुद को इम्प्रूव करूँगा। ठीक है, उस बंदे ने मुझे कह दिया ये नहीं कर सकता, तो मैं चैलेंज करता हूँ कि मैं करके दिखाऊंगा, मैं वो चीज़ सीखूंगा। आज मुझे नहीं आती, कल नहीं आएगी, लेकिन परसों मुझे वो चीज़ ज़रूर आएगी। उसका mindset ही ऐसा बिल्ट हुआ होता है। सबसे आपको खुशखबरी की बात बताऊं वो ये है कि आप fixed mindset को change कर सकते हैं, आप उसको growthmindset की तरफ लेके जा सकते हैं। वो कैसे? आप टाइम दें, आप एनर्जी दें, ठीक है, आप अपने माइंड को बताएं आज तक जो तुम मुझे कहते आ रहे हो कि मैं नहीं कर सकता, मैं इस चीज़ को change करने वाला हूँ। बार बार माइंड को बताएं कि मैं ये कर सकता हूँ, मेरे अंदर ये intelligence है, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है, मेरे अंदर abilities है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं रुकने नहीं वाला, मैं गिव अप नहीं करने वाला, मुझे कोई परवाह नहीं लोग क्या कहेंगे या कोई और क्या कहेगा, मैं खुद को प्रूव करने जा रहा हूँ कि मैं ये चीज़ कर सकता हूँ और अच्छे से कर सकता हूँ। ठीक है, तो आप इस तरह अपने mindset को, अपनी चीज़ों को change कर सकते हैं। जब आप एक काम अपना जो आप सोचते आ रहे हैं कि नहीं कर सकते, जब आप उसे सर अंजाम देंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, फिर आप और करेंगे, फिर आप और आगे बढ़ेंगे, फिर आप मज़ीद इम्प्रूव करेंगे। तो ये लेगेसी आपका ये वर्क कंटिन्यू चलता रहेगा। फिर आपकी शिफ्ट fixed mindset से आप growthmindset की तरफ आप शिफ्ट कर जाएंगे। ठीक है, तो ये आज का टॉपिक था fixed mindset. मैंने कोशिश की कि आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि ये दोनों mindset बहुत ज़्यादा अहम है। जब तक हम mindset पे काम नहीं करेंगे हम ग्रो नहीं कर सकते, हम प्रोग्रेस नहीं हासिल कर सकते, क्योंकि हम जो चीज़ सुनते हैं वो मानते हैं। हमें खुद सवाल करने पड़ेंगे खुद से, क्या ये चीज़ जो हम सुनते आ रहे हैं, जो चीज़ हम करते आ रहे हैं, क्या ये हकीकत है या मैं इसको change कर सकता हूँ। ठीक है, thank you so much for listening and channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा।